Haridwar Lok Sabha seat को लेकर Congress के दो दिग्गजों में जुबानी जंग तेज हो गई है। Harak Singh Rawat और harish rawat लगातार एक दूसरे पर हमलावर हैं।
सूबे में दो Congress दिग्गजों के बीच जुबानी जंग रुकने का नाम नहीं ले रहा। दोनों नेता एक दूसरे पर हमलावर हैं। बात कर रहे हैं Harak Rawat और harish rawat की। अब हरक सिंह ने harish rawat के उस बयान पर पलटवार किया है जिसमें harish rawat ने कहा था, भरत ने कभी भी राम की सरकार को गिराने के लिए प्लॉटिंग नहीं की थी।
सरकार गिराने का काम मैंने बताया ना, मैंने ये सारी एपिसोड भरत को मजबूर कर दिया ना राम ने। वो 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 सतयुगी राम था, मेरा बड़ा भाई कलयुगी राम है, उसने मजबूर कर दिया। अब एपिसोड भी तो बदल गया ना। उदाहरण जरूर सतयुग का दिया मैंने, लेकिन वो राम भी तो सतयुग का राम था और ये राम भी कलयुग का राम है। ये भरत भी कलयुग का भरत, वो वो भरत कल सतयुग का भरत था, ये कलयुग का भरत है।
अब सुनाते हैं harish rawat का वो बयान जिसके जरिए harish rawat ने Harak Singh Rawat पर तंज कसा था।
ये बहुत अच्छी बात है, मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन ऐसा है कि भरत ने कभी राम की सरकार को गिराने के लिए प्लॉटिंग नहीं की, तो राम बेचारे भी बड़े दुखी होंगे और भरत की आत्मा भी दुखी होगी। और यदि ऐसे ही भरत होंगे तो तो फिर रामायण से जो है राम और भरत का पूरा चैप्टर ही गायब हो जाएगा।
उधर Congress के दो नेताओं के बीच जारी सियासी बयानबाजी से बीजेपी को बैठे बिठाए Congress पर हमला करने का मौका मिल गया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष पूरे मसले पर सियासी चुटकी लेते नजर आए।
देखिए, harish rawat और हरक सिंह जी के बारे में आज की तारीख में कुछ भी कहना, मैं कहता हूं कि एक प्रकार से दोनों के द्वंद्व बढ़ाना होगा। आज क्योंकि सबकी दृष्टि एक ही लोकसभा पर है। नहीं नहीं ना वो नाम है ना भरत है, वो तो एक प्रकार का मैं कह सकता हूं कि कभी तो वो राम के साथ साथ देने वाले सुग्रीव बन जाते हैं, फिर कई बार वो बाली की भूमिका में आते हैं। तो क्या है कि अंततः कहता राम राम है, और मुझे नहीं लगता कि harish rawat हरक सिंह कभी राम लक्ष्मण बन पाएंगे।
दरअसल दोनों नेताओं के बीच Haridwar लोकसभा से चुनाव लड़ने को लेकर ही सियासी जंग जारी है। ऐसे में लड़ाई में फायदा किसी को भी हो, लेकिन Congress को इससे बड़ा नुकसान हो सकता है।
Congress के दो दिग्गज नेता harish rawat और Harak Singh Rawat के बीच चल रही जुबानी जंग थमने का नाम नहीं ले रही है। हालांकि दोनों नेता ये दावा जरूर कर रहे हैं कि वो पार्टी को मजबूत बनाने और दो हज़ार चौबीस में पांचों लोकसभा जिताने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से दोनों के बीच आरोप प्रत्यारोप और एक दूसरे पर जुबानी जंग का हमला चल रहा है, तो उससे साफ लगता है कि दोनों के बीच अभी ये जंग थमने का नाम नहीं लेगी।
Dehradun से वीडियो जर्नलिस्ट सोनी कुमार के साथ किशोर रावत, News State, Uttarakhand.
खबरों का सिलसिला जारी है, लेकिन यहां पर नजर डालेंगे इस वक्त।